पहले मैं आपको कॉपी लिखने से पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि आपकी कॉपी किस प्रकार से रहेगी, ठीक है ना। जो आपकी 22 फरवरी को यूपी बोर्ड का हिंदी का पेपर है, जो आपकी कॉपी रहेगी सेम टू सेम इसी प्रकार से रहेगी। ऊपर देखेंगे तो आपका जो लिखा रहेगा कि माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश, माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश इंटरमीडिएट, अगर हाई स्कूल का है तो हाई स्कूल। फिर यहाँ पे एक लिखा रहेगा कि परीक्षार्थी उत्तर पुस्तिका किसी भी विभाग में अपना नाम नहीं लिखेंगे। यहाँ पे अगर अ कॉपी है तो अ कॉपी, ब है तो ब। तो सबसे पहले आपका आ ही कॉपी मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे क्या लगा रहेगा, बार कोड। अब ये बार कोड में क्या रहेगा, तो बार कोड में जो आपके कॉपी का, जो आपके कॉपी का जानकारी है पूरा पूरा इस बार कोड में आपका रहेगा, ताकि आपकी कॉपी चोरी हो जाए या फिर तो पकड़ी जाए कि हाँ पेज बदला गया, क्योंकि टॉपर लोगों की कॉपी क्या होती थी ना, बदल दी जाती थी। फिर यहाँ पे आपको देखेंगे तो आपको अनुक्रमांक अंकों में, शब्दों में, विषय, प्रश्न पत्र और यहाँ पे प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक, केंद्र का नाम, परीक्षा तिथि और परीक्षा के दिन लिखना रहेगा बस, और आपको कुछ भी नहीं करना है। ये तो मैं आपको आने वाली वीडियो में समझा ही दूंगा, आपको टेंशन नहीं लेना है। बात आती है कि सर हम अपने बोर्ड की कॉपी में पेपर को कैसे हल करेंगे, यानी कि बोर्ड की कॉपी पर अपने प्रश्नोत्तर संख्या को कैसे लिखेंगे, बोर्ड की कॉपी में लिखने का तरीका क्या है, वो चाहे बहुविकल्पी की बात करें या फिर हम बात करें सर की अपने गद्यांश पद्यांश की, मतलब इसको सर लिखना कैसे है, मेन तो आपका यही रहता है। अगर इसमें आपने गलती गलती की तो समझ लीजिए कि आपका नंबर क्या हो जाएगा, कट जाएगा, ठीक है ना। तो मैं हर एक चीज़ बताता चलूंगा। यहाँ पे थोड़ा सा यार पानी I think गिर गया तो कोई बात नहीं, इसको मैनेज कर लीजिएगा, मैं दूसरा एक बना दूंगा। हाँ चलिए यहाँ पे देखेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से क्या रहेगी, बोर्ड की कॉपी रहेगी, देख सकते हैं। और सबसे पहले आपका क्या रहेगा, यहाँ पे बोर्ड का पेपर रहेगा। तो बोर्ड का पेपर में यहाँ पे है तीन घंटे पंद्रह मिनट का आपके पास टाइम रहेगा। सौ नंबर का क्या रहेगा, आपका पूर्णांक रहेगा। यहाँ दिया रहेगा प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट है परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के निर्धारित है और इस प्रश्न पत्र में दो खंड हैं, दोनों खंडों के सभी प्रश्नों का उत्तर देना क्या रहेगा, आवश्यक रहेगा। जो मैं तरीका बता रहा हूँ इसी प्रकार से लिखना है, ठीक है ना। और ये आपकी बोर्ड की कॉपी है हिंदी की। सबसे पहला यहाँ पे प्रश्न है, देखिए खंड क शुरू होगा, तो जो खंड क रहेगा इसमें पहले पहला प्रश्न और दूसरा प्रश्न, देखिए यहाँ पे दूसरा प्रश्न, पहला प्रश्न और दूसरा प्रश्न क्या रहेगा आपका, ये एक सभी सभी आपके बहुविकल्पी रहेंगे। तो जैसे यहाँ पे खंड क कर रहे हैं तो सबसे पहले आप काम करिएगा, आप डिसाइड कर लीजिएगा कौन सा खंड करना चाहते हैं, खंड क करना चाहते हैं या फिर खंड ख करना चाहते हैं। अगर खंड क करना चाहते हो तो खंड क डालिएगा, खंड ख करना चाहते हो तो खंड ख। First impression is the last impression, जिसका आंसर आपको अच्छे से आता रहेगा सबसे पहले आप उसी का उत्तर दीजिएगा। जैसे हमें यहाँ पे अगर खंड क का आंसर देना है तो इसको लिखेंगे, फिर ऊपर हेडिंग डालेंगे खंड ख। उसके बाद प्रश्नोत्तर संख्या जैसे यहाँ पे है कि डिप्टी कलेक्ट्री के लेखक हैं, तो या फिर आप डायरेक्ट आंसर दे दीजिएगा। प्रश्नोत्तर संख्या पहले का क का जो लेखक हो जाएंगे अमरकांत, डायरेक्ट आंसर दे देंगे बी वाला। या फिर आप लिखेंगे क्या, आप क्या लिखेंगे पता है, अगर आपको डायरेक्ट आंसर लिखना है तो आप डायरेक्ट आंसर भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अगर मान लीजिए आपको डायरेक्ट आंसर नहीं लिखना है, सर ये हमें पूरे बहुविकल्पी उतारना है ताकि कॉपी भरे, तो कोई दिक्कत नहीं। आप पहले प्रश्न को लिखिएगा, उसके बाद डायरेक्ट आप उत्तर लिखना यहाँ पे शुरू कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। एग्जामिनर आपको नंबर देगा, आपका नंबर कभी कटेगा नहीं। इसी प्रकार से ख वाला आप लिखेंगे, देख सकते हैं पूरे पूरे बहुविकल्पी इसी प्रकार से आपको लिखना है, ठीक ना। फिर यहाँ पे देखेंगे आप ग वाला सेम टू सेम पैटर्न पर आपको आंसर देना है। उसके बाद यहाँ पे घ वाला, अंग वाला, अंग वाला और क वाला सेम टू सेम आपको देना है। आप देख लीजिए 22 फरवरी की पेपर देने जा रहे हैं तो उसके पहले आपको ये देखना जरूरी है। उसके बाद जैसे ही आपका प्रश्नोत्तर संख्या दूसरा शुरू होगा ना, अब जहाँ पे एक डालते थे आप वहां पे डाल दीजिएगा प्रश्नोत्तर संख्या दूसरे का ख। उसके बाद प्रश्न, और अगर आप डायरेक्ट आंसर देना चाहते हो तो डायरेक्ट आंसर दीजिए, नहीं तो अगर आप डायरेक्ट आपको इसका उत्तर देना है तो डायरेक्ट आप उत्तर दीजिएगा। देखिए दूसरे का क, ग, घ और अंग, इस प्रकार से आपको करना है। और जब हम बात करेंगे यहाँ पे किसकी, गद्यांश की। अब जब गद्यांश शुरू होगा तो अगर आप चाहते हैं कि सर जी हमें ये नहीं लिखना है, हमें ये नहीं लिखना है, प्रश्न उत्तर नहीं उतार उतारना है, डायरेक्ट आंसर देना है, तो कोई बात नहीं, आप इसको प्रश्न उत्तर मत उतारिएगा, आप डायरेक्ट आंसर लिखना शुरू करिएगा। लेकिन अगर आपके पास टाइम है तो आप प्रश्नोत्तर संख्या भी उतार दीजिएगा, इससे क्या रहेगा, आपकी कॉपी भर जाएगी और एग्जामिनर आपको अच्छा नंबर देगा। मान लीजिए कोई प्रश्न नहीं कर रहे हैं तो उसका भी आंसर मिल जाएगा, अगर कॉपी भरी रहेगी तो आपको नंबर जरूर से जरूर मिलेगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले प्रश्नोत्तर संख्या डालना है यहाँ पे, प्रश्नोत्तर नंबर तीसरे का तीसरा, फिर यहाँ पे जो भी छपाई छपाई हुई है भाई साहब पूरा पूरा यहाँ पे उतार दिया गया है। Same to same pattern follow कर सकते हैं। अगर मान लीजिए नहीं फॉलो करें तो डायरेक्ट आप आंसर लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है, आपकी कॉपी कटने वाली नहीं है, बल्कि आपको क्या मिलेगा, आपको नंबर ही मिलेगा। तो फिर यहाँ पे इसका एक एक करके उत्तर दिया गया है, ठीक ना। उसी प्रकार आपको क्या करना है, पद्यांश देखिए, पद्यांश में भी यही किया गया है कि यहाँ प्रश्नोत्तर संख्या चार, अब प्रश्नोत्तर संख्या चार देखेंगे तो है क्या, यहाँ पे एक पद्यांश है, ये वाला पद्यांश, वैसे दो है, ये करिए अथवा में ये करिए। तो अगर इसने इसका उत्तर देना शुरू किया है तो इसने क्या किया, यहाँ पे देखिए बच्ची ने यहाँ पे सीधा प्रश्न लिखा और जो पद्यांश है उसको इन्होंने पूरा पूरा यहाँ पे उतारा। उतारने के बाद इसका इन्होंने क्या किया, एक एक का यहाँ पे इन्होंने आंसर दिया है, देख रहे हैं, ठीक है ना। बस इसी प्रकार सेम टू सेम पैटर्न पर आपको लिखना है। जो मैं यहाँ पे पैटर्न बता रहा हूँ तरीका लिखिएगा, अगर ऐसे लिखेंगे तो ये समझ लीजिए कि लीजिए कि आपको भाई साहब नंबर मिलेंगे। जब बात आती है आपका जीवन परिचय का तो आपके पास ऑप्शन रहेंगे, जैसे यहाँ पे है ना प्रश्नोत्तर संख्या पांच, अब यहाँ पे पहला दूसरा तीसरा तीन ऑप्शन है। तो अगर आप जिसका आंसर लिखना है आप क्या करिएगा ना, यहाँ पे डाल दीजिए प्रश्नोत्तर संख्या पांच और फिर यहाँ पे जिसका आप लोग लिखना चाहते हैं जीवन परिचय, यहाँ पे डालेंगे डॉक्टर वासुदेव अग्रवाल और यहाँ पर इनको लिखना एकदम अच्छे तरीके से मेंशन करना शुरू कर देंगे। अस्सी शब्दों में बोला है तो आपको अस्सी शब्दों में ही देना है, ऐसा नहीं कि आपको मार छपाई कर देना है। फिर इनका यहाँ पे लिखना है, फिर इनकी जो कृतियां उसको उतार देना है। ऐसे ही आपका कवि का यहाँ पे लिखना है, देख रहे हैं ना, कवि का यहाँ पे लिखना है।
अब कवि में आपके भी ऑप्शनल रहेंगे, जैसे अयोध्या सिंह उपाध्याय, सुमित्रानंद रामधारी सिंह दिनकर, आप पूरी कॉपी के प्रश्न भी उतार सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप देखिए लिखा गया यहाँ पे कौन कौन लिखे गए हैं, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, सुमित्रानंद रामधारी सिंह दिनकर। फिर यहाँ पे अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी का देखिए पूरा पूरा एक विस्तार पूर्वक यहाँ पे लिखा गया है, बहुत ही अच्छे ढंग से, ठीक है ना। उसके बाद देखिए आपका जब प्रश्नोत्तर संख्या अच्छा शुरू होगा तो इसमें रहेगा ध्रुव यात्रा अथवा बहादुर कहानी का सारांश लिखिए अथवा पंचलाइट बहादुर कहानी का क्या लिखिए, उद्देश्य लिखिए। तो अगर आपको यहाँ पे बहादुर का देना है तो बहादुर का लिखिएगा, अगर आपको ध्रुव यात्रा का देना है तो ध्रुव यात्रा का लिखिएगा। जरूरी नहीं है कि आप बहादुर ही लिखें, ध्रुव यात्रा का लिखें, जिसका ही याद रहेगा उसको लिखिएगा। मान लीजिए भी नहीं याद है तो अगर पंचलाइट का याद है तो आप पंचलाइट लिखिएगा, पंचलाइट बहादुर दोनों में से कोई एक तैयार कर लेंगे, आपका आराम से काम हो जाएगा। उसके बाद ये तो आप लिख ही लेंगे, देख सकते हैं। फिर उसके बाद स्वपठित खंड काव्य शुरू होगा, तो यह आपके जिले के अनुसार लिखना है। अगर आप आलोकवृत्त खंड काव्य लिखना चाहते हो तो आलोकवृत्त सत्य की जी, सत्य की त्यागपति श्रवण कुमार जिसका लिखना चाहते हैं, लेकिन यह आप अपने जिले के अनुसार ही उत्तर देंगे, ऐसा नहीं कि मतलब कुछ भी आप लिख के चले आएंगे, ठीक ना, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना। उसके बाद संस्कृत का, संस्कृत वाला भाग शुरू होगा। जब संस्कृत वाला भाग शुरू होगा तो संस्कृत भाग भी ऐसे लिखिएगा। सबसे पहले आप क्या डाल देंगे, खंड डाल देंगे, खंड यहाँ पे डाल दिए, जो प्रश्नोत्तर संख्या आठ कर रहे हैं तो आठ का क डाल दिए। उसके बाद प्रश्न उत्तर देना शुरू कर देंगे। देखिए पह-, पहले बच्चे ने क्या किया, पूरा पूरा गद्यांश यहाँ पे उतार दिया, इससे क्या रहेगा ना, कॉपी भरी रहेगी और एग्जामिनर चाचा नंबर आपको देगा ही यार। फिर इसका संदर्भ और फिर इसका यहाँ पर हिंदी अनुवाद लिखा गया है, बस इसी प्रकार से। फिर यहाँ पे आपका श्लोक वाला है, यहाँ पे लिख-, लिखा गया है, इसका संदर्भ लिखा गया है और आगे देखेंगे तो इसका सेम टू सेम क्या लिखा गया है, आपका अनुवाद लिखा गया है। फिर मुहावरा और लोकोक्तियां, कोई एक का देना है, एक का। फिर यहाँ पे आपका जो ये आपका मतलब कि अब तो संधि विच्छेद हट के केवल एक ही हो गया है। उसके बाद यहाँ पे आपका शब्द युग्मों का सही अर्थ अभय और उभय का क्या हो जाएगा, निडर और दोनों हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका दिया गया है निडर और दोनों हो जाएगा, ठीक ना। अंशु और अंशु का जो भी सही अर्थ रहेगा। फिर आप देख सकते हैं शब्द युग्म वाला है, काल चपला नाग, तो एक का ही लिखना है, तो काल का लिखा गया, समय और क्या होता है, मृत्यु होता है। फिर वाक्यांशों के लिए एक शब्द का चयन करिए, ऑप्शनल वाला है, तो इस प्रकार से आपको लिखते हुए चले जाना है। फिर बात करेंगे रस छंद अलंकार, भाई ये इंपॉर्टेंट होता है रस छंद अलंकार। तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे, जिसका भी आप लिखना चाहते हैं, हाथ से रस का लिखना चाहते हैं, हाथ रस का, बीस रस का, तो उसका परिभाषा लिखिए और उदाहरण लिखिए। फिर अलंकार का देखिए, अनुप्रास अलंकार, उपमा अलंकार, तो अनुप्रास अलंकार, फिर यहाँ पे उदाहरण इसका लिखा गया है, ठीक है ना। आपको बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे कॉपी बता रहे हैं भाई, ऐसी आपको कॉपी पूरी यूट्यूब पे मिलने वाली नहीं है। उसके बाद यहाँ पे ग, घ जो भी रहेगा आपको देना, ऐसे ही आंसर देना चले चलते जाना है। उसके बाद जब आएगा आपका पत्र लेखन का, तो यहाँ पे आप बढ़िया पत्र लेखन जिसका लिखना चाहते हैं वहाँ पे लिखिएगा। फिर यहाँ पे सेवा में श्रीमान डालिएगा वी आई पी, और फिर जो भी लिखना चाहते हैं यहाँ पूरा लिख के क्या करेंगे, यहाँ पे मेंशन कर देंगे बस, और आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। फिर आएगा आपका निबंध लेखन। जब निबंध लेखन की बात करेंगे तो जिस पर आपको आ रहा है निबंध लेखन, इसमें आपको भरना है कॉपी। मैं तो ये बोलूँगा कि 10-20 पेज भर डालो, लेकिन पेज जरूर भरो, छोड़ो मत। जितना पेज भरेंगे उतना आपको नंबर मिलेगा। भ्रष्टाचार पर लिख रहे हैं तो भ्रष्टाचार पर देख रहे हैं आप, भर दीजिए पूरा पूरा। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, कॉपी को लिखना है 22 फरवरी की। अगर कोई दिक्कत आ रही है तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। और बाकी हम आपको चैनल के माध्यम या SKMstudy से आपके चैनल के माध्यम से तैयारी अच्छे से करा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी आपसे मैं प्रॉमिस करता हूँ। और चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।